सो हेलो दोस्तों, इस छोटे से वीडियो में अगेन मैं आपको बताने वाला हूं कि UPI से जो हम आजकल पे कर रहे हैं, बेसिकली इंडिया में एक रेवोल्यूशन आ गया है। जब से ये UPI स्टार्ट हुआ, बेसिकली कोविड के बाद से मेनली बोला जाए, उसके बाद इसमें इतने इतने चेंजेस आए, इतना ये you know use to हो गया लोगों के लिए कि मुझे लगता है कि आप आज अपने जो डेली एक्सपेंसेस का 90% या समहाउ you know कुछ लोग तो 100% UPI से ही खर्च कर रहे हैं। हर जगह स्कैनर लगा हुआ है, चाहे आप वेजिटेबल शॉप पे जाओ, चाहे आप इवन पंचर साइकिल का बनवा रहे हो वहाँ भी, या इवन कोई छोटी सी छोटी ऑब्जेक्ट खरीद रहे हो, माचिस खरीद रहे हो, या you know कुछ नमकीन खरीद रहे हो, कुछ भी UPI से ही पेमेंट हो रहा है। एक बार मेरे Plumber Plumber बेसिकली मेरे घर पे आया था और कुछ काम किया। मैंने बोला यार, उसने बताया सर मेरा इतना पेमेंट हो गया। मैंने कहा ठीक है UPI दे, मैं पेमेंट कर देता हूँ। What he said कि सर मैं UPI यूज़ नहीं करता। तो मैंने कहा यार कोई भी नहीं कहता नहीं। हमने कहा रीज़न क्या है, तो पहले तो नहीं बताया, फिर बोला कि सर इससे ज़्यादा खर्चा हो जाता है। तो ये टॉपिक मैं लेके आया हूँ, छोटा सा ही वीडियो बनाऊंगा कि क्या UPI आपको आपसे ज़्यादा पैसे खर्च करवा रहा है ऐप, क्या हमें UPI को हम कैसे रेस्ट्रिक्ट करें, क्योंकि आप रोक नहीं सकते, चाहे आप कहीं कैब में जा रहे हो, कहीं भी जा रहे हो, इसकी ज़रूरत तो पड़ेगी, क्योंकि कई लोग तो कैश एक्सेप्ट ही नहीं करेंगे या उनके पास चेंज नहीं होगा। अगर उनके पास चेंज नहीं होगा तो करोगे क्या, आपको देना ही पड़ेगा, या तो पैसा ज़्यादा लूज़ करो या टाइम वेस्ट करो इधर उधर छुट्टा कराने के लिए। सो, कैसे हम इसको रेस्ट्रिक्ट करें, क्या करें और कैसे हम हर जगह UPI को रेस्ट्रिक्ट करके पैसे बचाएं। क्या ये सही में हमारे पैसे ड्रेन करता है? आंसर है सही में हमारे पैसे ड्रेन करता है। आप अपने एक्सपेंडिचर्स को देखो तो आप कई बार जैसे एक शॉपिंग का एक कीड़ा होता है, वैसे कुछ भी खर खरीद लिया, देखा अच्छा लगा खरीद लिया, इम्पल्स बाइंग जिसको कहते हैं, वैसे ही UPI का भी खर्चा बढ़ता जा रहा है हमारा। कोई भी चीज़ क्योंकि हमारे पास वॉलेट है, तुरंत हम स्कैन करके पैसे निकाल देते हैं और खर्चा हो जाता है। इसको आप ज़रूर सोचिएगा अपने बारे में और कमेंट करके बताइएगा। लेकिन इसको रोकें कैसे? इसको रोकने का तरीका एक ऐसा हो सकता है, पहले तो मल्टीपल UPI अब मत यूज़ करिए कि आपने पता चला फ़ोन पे भी ले लिया, गूगल पे भी ले लिया, अमेज़ॉन पे भी ले लिया, और लगभग सारे आज बैंकर्स UPI दे रहे हैं आपको, तो सारे आपके फ़ोन में हैं, कहीं भी कुछ भी स्कैन कर लिया। दूसरी बात, जो अकाउंट आप UPI से लिंक करें वो एक ही अकाउंट हो, मल्टीपल अकाउंट ना हो। मल्टीपल अकाउंट से आपके पैसों सोर्सेज से पैसे जाएंगे, आपको पता भी नहीं चलेगा। तो एक ही अकाउंट को UPI से लिंक करिए। सभी ऐप में अगर ज़्यादा है तो कोशिश करिए एक ही ऐप हो तो बेस्ट है, आजकल तो सभी स्कैन कर ही देते हैं। दूसरा, आप उस उस अकाउंट पे जिसको आप UPI से लिंक करिए उसमें पैसे बहुत ही सिस्टमेटिक, बहुत ही कम रखिए।
जनरली सबके पास एक दो बैंक होते हैं और सब लोग ऑनलाइन बैंकिंग यूज़ करते हैं। तो मेरा सजेशन होगा सब लोग उस UPI अकाउंट में पैसे कम रखें, उससे आप कंट्रोल में रहेंगे। बहुत ही लिमिटेड पैसे, मान लीजिए दिन के पाँच सौ रुपये रखे हैं, internet banking it will take five minutes to exchange you know एक बैंक से दूसरे बैंक में। और कभी आप स्टक हो गए जहाँ पे ज़्यादा पेमेंट करना, दो हज़ार तीन हज़ार करना है, तो आप दूसरे बैंक से एक सेकंड में इंटरनेट बैंकिंग से ट्रांसफ़र कर दीजिए, क्या दिक्कत है। This way you can save lot of money. छोटे छोटे impulse buying, impulse situations, impulse thought से जो आपने कुछ कर लिया, उसकी वजह से आपका वो रेस्ट्रिक्शंस रुकेगा और मुझे लगता है कि आपको इससे ज़्यादा फ़ायदा उठाओगे। So it was a short video for everyone, मुझे लगता है इससे आप फ़ायदा उठा सकते हो। So thank you very much, bye bye, take care.